बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
मित्रों नमस्कार, मैं हूं आपका मित्र Kamal NandLal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं Astro Tak की खास प्रस्तुति सूर्य ग्रहण स्पेशल सीरीज के अंतर्गत। और हम आपको बताएंगे एक बहुत ही विशेष आज टॉपिक जो सूर्य ग्रहण पर आधारित है। और आज का हमारा जो विषय है सूर्य ग्रहण का वो है 10 जून 2021 का सूर्य ग्रहण दे रहा है युद्ध के संकेत, या यूं कहूं कि युद्ध जैसे संकेत, जाने देश और दुनिया का हाल। देखिए, ग्रहण ग्रसित करने का नाम भी है और ग्रहण नाम है किसी भी चीज को कलंकित करने का। जब से सृष्टि का निर्माण हुआ है तब से लाखों ग्रहण लग चुके हैं, लाखों। और ग्रहण एक खगोलीय घटना है और अगर ग्रहण संसार के मूल ऊर्जा स्रोत को लग जाए तो कहीं ना कहीं अनिष्ट जरूर होता है, चाहे वो प्राकृतिक अनिष्ट हो या मैं यूं कहूं कि विशेष रूप से प्रकृति अपने आप को मोल्ड करे, ऐसा ज़रूर होता है। लेकिन आज हम चर्चा करेंगे 10 जून 2021 का सूर्य ग्रहण दे रहा है युद्ध के संकेत। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? देखिए, 10 जून 2021 शनि जयंती, वट सावित्री, ज्येष्ठ अमावस्या, बहुत ही खास दिन पर पड़ने वाला ये जो सूर्य ग्रहण है भारत में अरुणाचल प्रदेश में दिखाई देगा और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर जो वास्तविकता में भारत का हिस्सा है वहां पर यह दिखाई देगा। यह ग्रहण बृहस्पतिवार का जो दिन होगा 10 तारीख, ये खंडग्रास सूर्य ग्रहण है, रिंग फिंगर सूर्य ग्रहण भी है और भारतीय समय अनुसार दोपहर को एक बजकर बयालीस मिनट पर यह शुरू होगा, दिल्ली के रेखांश और अक्षांश के अनुसार, नई दिल्ली के, और शाम को छह बजकर इकतालीस मिनट तक ये चलेगा, 5 घंटे का ये खग्रास सूर्य ग्रहण है, रिंग फिंगर है, इसे वलयाकार भी कहेंगे।
अरुणाचल प्रदेश, जैसे मैंने कहा, ये दिखाई देगा। देखिए, ग्रहण एक सीरीज में आते हैं। अब एक पखवाड़े में जब दो ग्रहण पड़ जाते हैं तो वो एक अनिष्ट का सूचक होता है, और स्पेशली अगर एक ही जगह पर ये दोनों ग्रहण विद्यमान हो जाएं तो भी ये अनिष्ट का सूचक जरूर होता है। अब हम इस पे चर्चा करेंगे कि ये पिछला ग्रहण जो चंद्र ग्रहण, ये किस किस कोने में दिखाई दिया था। ये ग्रहण 26 मई को चंद्र ग्रहण पड़ा था, आपको याद होगा। और ये ग्रहण भारत के अरुणाचल प्रदेश में दिखाई दिया था। बहुत कम जगह पे भारत के ये दिखाई दिया था, लेकिन दिखाई दिया था। लेकिन मूलतः ये ग्रहण चाइना और अमेरिका में सर्वाधिक रूप से दोनों बार दिखाई दिया है। ऐसे में मूलतः ग्रहण का जो सबसे ज़्यादा प्रभाव होता है चंद्र ग्रहण का, वो होता है जल पे या नदियों पे, और सूर्य ग्रहण का सबसे ज़्यादा प्रभाव जनजीवन पर होता है, प्रकृति पर होता है, प्लेटोनिक प्लेट्स पे होता है। ये जो ग्रहण है सूर्य ग्रहण, ये मूलतः बहुत ही विशिष्ट परिस्थिति दिखा रहा है। वो परिस्थिति क्या है मैं आपको समझाता हूं। 10 जून 2021 बृहस्पतिवार के दिन पड़ने वाला ये जो ग्रहण है ये वृषभ राशि में पड़ने जा रहा है। वृषभ राशि पृथ्वी तत्व की राशि है, पृथ्वी तत्व, और मृगाशीर्ष नक्षत्र यानी कि मंगल के नक्षत्र में पड़ने जा रहा है। मंगल और और शुक्र ये दोनों एक दूसरे के घोर विरोधी कहे गए, घोर विरोधी, और दोनों लड़ाके माने जाते हैं। शुक्र एक तरफ सौंदर्य का स्वामी है और मंगल लड़ाका है। शुक्र जो है वो कामुकता का स्वामी है और मंगल भी पुरुष तत्व का स्वामी है, अग्नि का स्वामी है। मंगल दक्षिण दिशा को रूल करता है और शुक्र आग्नेय दिशा को रूल करता है। ऐसे में ये संभावना से इनकार बिल्कुल नहीं किया जा सकता कि युद्ध जैसे हालात जन्म लेंगे या आगजनी जैसे हालात जन्म लेंगे या अग्निकांड जैसे हालात जन्म लेंगे। अब देखिए, मृगाशीर्ष जो नक्षत्र है वो वायु तत्व का नक्षत्र है, यानी कि वायु का प्रचलन बढ़ेगा। और वृषभ राशि जो है वो पृथ्वी तत्व को संबोधित करती है। इसका मतलब है कहीं ना कहीं पृथ्वी के साथ में प्रॉब्लम आ रही है।
अब अरुणाचल प्रदेश भारत का वो सेगमेंट है जहां पर समस्या उत्पन्न होती हुई दिखाई देती है, क्योंकि दोनों ग्रहण इस जगह विद्यमान हुए हैं और दोनों ग्रहण पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर पर भी विद्यमान हुए हैं। इसलिए भारत पर दो जगहों से समस्या आ सकती है, पूर्वी छोर भारत का और उत्तर पश्चिमी छोर। उत्तर पश्चिमी छोर पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर या कश्मीर से जुड़ता हुआ पंजाब का इलाका, या भारत का पूर्वी छोर जो अरुणाचल का, असम का, नागालैंड का इलाका है। इन जगहों से घुसपैठ जैसी स्थिति या सीमा पर बहुत बड़ा संकट उत्पन्न हो सकता है आने वाले 45 दिनों में। अब कालपुरुष अगर सिद्धांत की हम बात करें तो ये ग्रहण कालपुरुष के दूसरे भाव में, धन भाव में पड़ता है और इसका पूरा प्रभाव, पूरा प्रभाव संसार के आयु भाव पर भी, एक्सीडेंट्स भाव पर भी पड़ेगा। केतु वृश्चिक राशि में बैठा है अभी और चतुर्ग्रही योग ग्रहण के दिन बनेगा, राहु, चंद्रमा, सूर्य और बुध। प्रकृति जब कभी भी राहु और बुध आपस में मिलते हैं प्राकृत दोष का निर्माण करते हैं, इसलिए प्रकृति की तरफ से अग्निकांड जैसी स्थिति या इस तरीके की स्थिति हो सकती है, कहीं भूकंप, भूचाल या अग्निकांड बड़ा हो, ऐसी स्थिति जरूर जन्म ले सकती है। साथ ब साथ में ध्यान देने वाली बात यह कि भारत की लग्न कुंडली में ये ग्रहण पड़ता है, इसका पूरा और सीधा असर सातवें भाव पर पड़ता है। और अगर हम मूलतः ज्योतिष के एक और सिद्धांत की बात करें, जहां पर हम मनुष्यों की नहीं, हम राजनीति पर या हम यूं बोले भौगोलिक दृष्टि की अगर हम बात करें तो सातवां भाव युद्ध से भी संबंध माना जाता है। ऐसे में ग्रहण का पूरा प्रभाव भारत पर और भारत के कुछ एक विशेष भावों पर पड़ रहा है। देखिए, केतु और राहु की जो एक्सेस होती है हमेशा रेट्रोगेटेड होती है और ग्रहण का जो पूरा दृष्टि दोष जाता है वो भारत के पराक्रम पे, भारत के जन भाव पे, पांचवें भाव पे, मध्यस्थता भाव पे, सातवें भाव पे, भारत के भाग्य भाव पे और भारत के लाभ भाव पे पड़ता है। ऐसे में संभावना ऐसी बनती है कि आने वाले जो 45 दिन हैं तब से लेकर 3 महीने के बीच तक, 90 दिन के बीच में कुछ बड़ी घटना की संभावना जरूर बनाई बनती हुई दिखाई देती है, या तो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से या अरुणाचल प्रदेश से, क्योंकि ये दो ऐसे क्षेत्र हैं जो दोनों ग्रहण 16 दिन के अंदर दिखाई देते हैं।
अब ये ग्रहण जो है चीन पर भी दोनों बार विद्यमान हुआ है, 26 मई वाला भी और 10 जून वाला भी, दोनों। और ये ग्रहण अमेरिका पर भी विद्यमान हुआ है। अब वस्तु स्थिति, देश, काल और स्थिति को देखते हुए ऐसी संभावना जरूर निकाली जा सकती है कि आने वाले 45 से 90 दिन के भीतर भीतर संभावना पूरी बनती है कि युद्ध जैसे हालात जन्म ले लें अमेरिका और चाइना के बीच में, और जिसकी युद्ध की क्रियान्विति या जो टेंशन वाली कंडीशन होती है वो एग्जैक्टली जो आती है वो कहीं ना कहीं सेंटर ऑफ द वर्ल्ड में देखी जाती है। और सेंटर ऑफ द वर्ल्ड यानी कि संसार का जो मध्य भाग है उसे किबला कहा गया है। फैलेस्टीन, इजराइल का जो क्षेत्र है, फिर से वहां पर संभावना बनती है किसी भी उपद्रव की या युद्ध जैसे हालात की। इससे भारत अछूता नहीं रहेगा, लेकिन भारत शांत रहेगा। संभावना ऐसी ज़रूर नज़र आती है कि राजनीति अंतर स्तर पर भी खराब हो सकती है और साथ-साथ जनता में आक्रोश जैसी समस्या भी सामने आ सकती है, लेकिन भारत इससे अछूता रहेगा, ये बात तय है। भारत पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं होगा। भारत अपनी अंतर्राष्ट्रीय नीति से या दूसरे देशों का जोर डलवा करके इस युद्ध जैसे हालात को शांत कर लेगा, लेकिन संसार में आने वाले 90 दिनों के अंदर युद्ध जैसे हालात ज़रूर पैदा हो सकते हैं और संभावना ऐसी ज़रूर दिखाई जाती है कि चीन, कोरिया और उधर अमेरिका और ब्रिटेन में कहीं ना कहीं बड़ी युद्ध जैसे हालात की कंडीशन जन्म ज़रूर ले सकती है। मित्रों, ऐसे ही एपिसोड्स लेकर इस सीरीज़ में हम आपसे फिर मुलाकात करेंगे। अब अपने मित्र, अपने सखा, अपने फ्रेंड Kamal NandLal को इजाज़त दीजिए। नमस्कार, नमः शिवाय।